आपका बिहार दरोगा जरूरी है, वैसे ही आपका Bssc inter level का भी प्रैक्टिस सेट लगाना जरूरी है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए पहला हमारा प्रश्न क्या है दोस्तों बोल रहा है, चलिए देखते हैं। देखिए पहला प्रश्न बोला है कि एडवोकेट जनरल, एक सेकेंड थोड़ा सा इसको हम सही कर लेते हैं। देखिए बोला है कि एडवोकेट जनरल महाधिवक्ता के पद का उल्लेख संविधान के कौन से अनुच्छेद में किया गया है? संविधान के कौन से अनुच्छेद में किया गया है दोस्तों बताइएगा, इसका सही आंसर क्या होगा। आपको दो से चार सेकंड का टाइम दिया जाएगा ताकि आप अच्छे से अच्छे से जो है आज का आंसर कर पाएँ। देखिए इसका सही आंसर हमारा दोस्तों हो जाएगा पहले का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, एक सौ अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में, अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में option number C correct answer हो जाएगा। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। बोला है कि लोकसभा का कार्यकाल कितनी बार छः वर्ष का कर दिया गया था? तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक बार, ए इसका सही आंसर होगा। बोला कि सरकारिया आयोग का गठन किस वर्ष यानी किस विषय पर रिपोर्ट देने के लिए किया गया था? सरकारिया आयोग का गठन। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा तीसरे का ऑप्शन नंबर बी होगा, केंद्र राज्य संबंध हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात करेंगे बाबरी मस्जिद ढांचे को क्षतिग्रस्त करने की जांच पर लिब्राहम आयोग का गठन किया गया था। ठीक है, अगला है कि अल्पविकसित देशों में गरीबी का मुख्य कारण क्या है? अल्पविकसित देशों में सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा, आय का असमानता, आय का असमानता होगा। फोर्थ का जो है हमारा ऑप्शन नंबर बी होगा। उद्योगों में प्रशिक्षण विद्यार्थियों को निःशुल्क अथवा कम कीमत पर पुस्तकें और स्टेशनरी उपलब्ध कराने जैसे आर्थिक कार्यक्रम सर, आर्थिक कार्यक्रम सर्वप्रथम किस पंचवर्षीय योजना में प्रारंभ किया गया है? तो ये जो आपका किया गया है आपका पांचवी पंचवर्षीय योजना हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे पांचवें का सी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, पांचवी पंचवर्षीय योजना इसका सही उत्तर होगा। अगला है कि डैश के बाद की अवधि के दौरान खाद्यान्नों विशेषतः गेहूं के उत्पादन में बहुत वृद्धि हुआ था, बहुत वृद्धि हुआ था। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ छाछठ, वर्ष उन्नीस सौ छाछठ हो जाएगा। डी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए हरित क्रांति का जो आपका प्रारंभ हुआ है उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में हुआ है। अगला है कि पद फोर्थ स्टेट संबंधित किससे, ई स्टेट जो है आपका किससे संबंध रखता है, फोर्थ ई स्टेट। तो दोस्तों ये आपको जो संबंध रखता है आपका उत्तर हो जाएगा प्रेस से, ऑप्शन नंबर हमारा डी सही आंसर होगा। प्रेस की स्वतंत्रता जो है आपका संविधान के अनुच्छेद उन्नीस के क्लाउज वन में निहित है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस कोट, कोटि के कामगारों को खेतिहर कहा जाता है? खेतिहर कहते हैं। तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो दूसरों की जमीन पर खेती करते हैं उसी को हम क्या कहते हैं, कोटि के कामगारों को खेतिहर कहते हैं। अगले है, अगला प्रश्न है कि I S T तथा जी एम टी में सामान्य सामान्य तराल है, यानी समयांतराल समयांतराल है, समयांतराल है, है ना। तो ये आपका लिखा गया है। तो देखिए नाइन्थ का सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा साढ़े पाँच घंटा आगे। ठीक है, तो नाइन्थ का आप अच्छे से याद रखिएगा। थोड़ा सा इसको समझते हैं दोस्तों। देखिए इसमें आप देखेंगे तो ग्रीनविच का जो टाइम होता है, जो ग्रीनविच जो आपका निर्धारित है जीरो डिग्री देशांतर या फिर प्रधान देशांतर से होता है, अर्थात साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर का समय जो है जीएमटी से साढ़े पाँच घंटा आगे है। ये बोला कि उच्चतम न्यायालय ने किस मामले में मौलिक अधिकारों की प्रमुखता राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के ऊपर स्थापित किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोलकनाथ का मामला। ऑप्शन नंबर जो है टेन का ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पंजाब का शेर के रूप में कौन जाना जाता है? देखिए पंजाब का शेर के रूप में दोस्तों हम जानते हैं किसको, बताइएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा लाला लाजपत राय। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। और अब बात करेंगे कि लाठी से आ, मतलब पुलिसकर्मियों द्वारा जो लाठी से इनको चार्ज किया गया था, जो कि इनके सर पे बहुत ज़्यादा चोट आया था, साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे उस टाइम। ठीक है, तो ये भी नोट कीजिएगा। संविधान में मौलिक कर्तव्यों को डैश द्वारा जो है शामिल किया गया था संविधान में। तो इसका आंसर आप सभी लोगों ने कर दिया होगा, जो कि आप लोगों ने आंसर किया है। क्वेश्चन नंबर बारह का ऑप्शन नंबर बी, बयालीसवां संविधान संशोधन, जो कि आपका कब हुआ था, तो उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था। अगला प्रश्न है कि लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए कम से कम कितने सदस्यों का समर्थन चाहिए? अविश्वास प्रस्ताव, तो इसका सही आंसर देखिए तेरह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पचास सदस्य हो जाएगा, पचास ऑप्शन नंबर सी, है ना। तो आप अच्छे से याद रखिएगा। देखिए अगर आपको BSSC इंटर लेवल का सेट लगाना है तो आप सभी लोग मैसेज कर सकते हैं। डेली आपका पचास क्वेश्चन का सेट चलता है, मैथ और GK जीएस का सेट दिया जाता है। ये रहा व्हाट्सअप नंबर सतासी छप्पन चौवन पैंसठ तैंतीस। आप इसे जो है BSSC इंटर लेवल लिख करके मैसेज कर दीजिए। भारत में उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त नियुक्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा अर्हता जो है अनिवार्य नहीं है? तो अनिवार्य नहीं है तो यहाँ पर देखिए आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसकी आयु दोस्तों आपका कम से कम पैंतीस होना चाहिए, जो कि यही हमारा जो है गलत हो जाएगा। देखिए उच्चतम न्यायालय के पूछ रहा है तो कम से कम यहाँ पर दोस्तों क्या होना चाहिए बताइएगा, तो पैंसठ वर्ष, है ना। तो पैंसठ वर्ष आप अच्छे से याद रखिएगा, जो कि आपके लिए ज़रूरी है। आगे हमारा प्रश्न क्या है, अगला हम प्रश्न देख लेते हैं। आर्यों का भारत में प्रथम स्थायी आवास था। सही उत्तर हो जाएगा पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी पंजाब हो जाएगा, डी इसका सही उत्तर होगा। आर्य सर्वप्रथम पंजाब एवं अफगानिस्तान में बसे थे। उपनिषद पुस्तक डैश है, यानी डैश पर स्थित है उपनिषद। तो इसका सही उत्तर हमारा हो जाएगा सोलह का ऑप्शन नंबर सी होगा दर्शन, दर्शन इसका सही आंसर होगा। नेसेट किस देश की संसद का नाम है? जो आपका नेसेट है किस देश का संसद का नाम है? तो ये इजराइल का है दोस्तों, इजराइल का है। वही बात करेंगे मंगोलिया का तो आपका हो जाएगा खुराल।
ताइवान का हो जाएगा युआन और स्पेन का हो जाएगा कोर्टेस हो जाएगा। पंचवर्षीय योजना के मसौदे को अंततः कौन अनुमोदित करता है? तो दोस्तों ये करता है आपका राष्ट्रीय विकास परिषद करता है, राष्ट्रीय विकास परिषद, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, कोई अर्थव्यवस्था टेक ऑफ अवस्था में होती है जब, टेक ऑफ अवस्था में होती है जब तो स्थैतिक विकास प्रारंभ हो। ऑप्शन नंबर जो है हमारा 19 का डी सही आंसर हो जाएगा। अगला है, ग्राम सभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है यानी गलत हमारा कौन सा है? देखिए सभी कथन हमारा दोस्तों जो है सत्य है। देखिए ग्राम पंचायत पूरे गांव के हित में निष्पक्ष रूप से काम कर सकते कर सके, इसमें ग्राम सभा की महत्वपूर्ण भूमिका है। ग्राम सभा पंचायत को मनमाने ढंग से काम करने से रोकती है और साथ पैसों का यानी साथ में पैसों का दुरुपयोग एवं कोई गलत काम न, न हो इसकी निगरानी भी करती है। ग्राम सभा चुने हुए गतिविधियों सॉरी प्रतिनिधियों पर नज़र रखने और लोगों के प्रति जिम्मेदार एवं जवाबदेह बनाने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। चलिए आगे हमारा प्रश्न है, देखिए बोला कि यूरोप तथा अफ्रीका को कौन सी जनसंधि पृथक करती है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हमारा 21 का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जिब्राल्टर हो जाएगा, बी इसका सही उत्तर होगा। महिम, आ, महिला प्रीमियम लीग यानी डब्ल्यू पी एल दो हज़ार तेईस का खिताब किस टीम ने जीता है? तो मुंबई इंडियंस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा, मुंबई इंडियंस। किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को काटकर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया है? तो इसका सही आंसर हमारा जो है तेईस का हो जाएगा कृष्ण प्रथम, ऑप्शन नंबर हमारा जो है तेईस का बी सही उत्तर हो जाएगा। सुल्तानगंज यानी बिहार में भागलपुर के निकट में खोजी गई गौतम बुद्ध की विशाल प्रतिमा को डैश काल की प्रतिमा मानी जाती है। तो क्या होगा इसका आंसर? तो ये आपका गुप्त हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर हमारा डी राइट होगा। जब किसी कार्य में आवश्यकता से अधिक लोगों लगे लोग लगे होते हैं तो इसे किस नाम से हम जानते हैं? तो दोस्तों इसको हम जानते हैं 25 का दिखाए तो प्रच्छन्न बेरोजगारी, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। रेणुकूट जो आपका रेणुकूट है किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? रेणुकूट, तो दोस्तों ये जो आपका प्रसिद्ध है रेणुकूट, ये आपका एल्यूमिनियम के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन जो है हमारा 26 का बी होगा। रेणुकूट पड़ता कहाँ पर है? तो ये आपको उत्तर प्रदेश में है और रेणुकूट में हिंडाल्को कंपनी भी है। सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल लोथल कहाँ पर है? अगर लोथल आपसे पूछा जाए तो आप मारिएगा दोस्तों 27 नंबर का ऑप्शन नंबर सी कीजिएगा, गुजरात में स्थित है, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लोथल का खोज कब हुआ था? तो ये आपको वर्ष उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, वर्ष उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। गुजरात में सैनिक सफलता प्राप्त करने वाला पहला मुगल शासक कौन था? गुजरात में पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर देखिए 28 का हो जाएगा हुमायूं, ऑप्शन नंबर जो है 28 का बी सही आंसर हो जाएगा।
दांत का मंदिर कहाँ पर है? देखिए दांत का मंदिर जो है दोस्तों ये आपको श्रीलंका में देखने को मिलता है। कहाँ पे? श्रीलंका में, ऑप्शन नंबर बी। किस वंश के शासकों को हूणों को यानी हूणों के आक्रमणों का सामना करना पड़ा है? क्या होगा इसका सही आंसर? तो देखिए इसका सही उत्तर हमारा जो है क्वेश्चन नंबर तीस का जो है गुप्त हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र का अध्यक्ष जो है किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है डेनिस फ्रांसिस को बनाया गया है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर होगा, डेनिस फ्रांसिस। कांग्रेस के एक सत्र यानी कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि की हैसियत से गांधी जी निम्नलिखित में से किस एक में उपस्थित हुए थे? क्या होगा इसका आंसर? देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा दूसरा गोलमेज सम्मेलन, जो कि आपका देखिए पहला तीस में, दूसरा इकतीस में, तीसरा आपका बत्तीस, यानी आप बोल सकते हैं उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था। ठीक है, भारतीय सिनेमा का सर्वोच्च award Dada Saheb Phalke life time achievement दो हज़ार तेईस से जो है किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ये सम्मानित किया गया है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा वहीदा रहमान को, वहीदा रहमान को। भारत और पाकिस्तान के बीच शिमला समझौते पर किस वर्ष हस्ताक्षर किया गया था? तो हस्ताक्षर पूछा जाए तो आप मारिएगा वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला कि तलवंडी जो अब पाकिस्तान में है किससे संबंध पवित्र स्थान है? तो तलवंडी देखिए आपका हो जाएगा दोस्तों पैंतीस का ऑप्शन नंबर सी होगा गुरु नानक देव, ऑप्शन नंबर हमारा सी, इन्हीं का यहाँ पर जन्म हुआ था। ठीक है, तो आंसर हमारा यहाँ पे सी होगा, जो अब नानकाना साहिब के नाम से भी विख्यात है। चलिए आगे देखते हैं। हमारा है कि आर्य समाज की स्थापना कब हुआ था? देखिए आर्य समाज की जो स्थापना है ये आपका कहाँ पे हुआ था? तो ये आपका बॉम्बे में हुआ था, क्योंकि ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर हम जाएं तो हमारा ए होगा। और पूछा जाता है कि किसके द्वारा ये किया गया था? स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा ये किया गया था, अठारह सौ पचहत्तर में किया गया था। कब किया गया था? तो अठारह सौ पचहत्तर में ये किया गया था। अगला कि संसार का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल कौन सा है? देखिए संसार का जो सबसे गर्म मरुस्थल पूछा जाए तो आप मारिएगा दोस्तों सहारा, ऑप्शन नंबर जो है सैंतीस का ये हो जाएगा। और गोबी मरुस्थल जो है एशिया के सबसे बड़ा और शांत यानी एशिया का सबसे बड़ा और शीत मरुस्थल है। क्या है? शीत मरुस्थल है। निम्नलिखित में से कौन भारत की संसद का भाग नहीं है? देखिए इसमें आपको पता है राष्ट्रपति और लोकसभा और राज्यसभा मिलकर बनता है। तो इसमें आप देखेंगे तो अड़तीस का जो सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये हमारा दोस्तों गलत हो जाएगा। ठीक है, तो बी इसका सही आंसर होगा। आगे देखेंगे कि बोला है कि भारत में शकों के प्रभुत्व को नष्ट करने वाला शासक कौन था? आंसर देखिए हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा, चंद्रगुप्त द्वितीय हो जाएगा, डी इसका सही आंसर हो जाएगा। सर्वाधिक महत्वपूर्ण ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है? तो इसका सही आंसर देखिए चालीस का हो जाएगा शतपथ ब्राह्मण, ऑप्शन नंबर बी शतपथ ब्राह्मण हो जाएगा दोस्तों, नोट कीजिएगा। देखिए शतपथ ब्राह्मण में ही स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी कहा गया है। सूरत में अंग्रेजों को फैक्ट्री खोलने की आज्ञा देने के लिए फरमान जारी करने वाला प्रथम मुगल यानी प्रथम मुगल सम्राट कौन था?
सही आंसर देखिए हमारा हो जाएगा इकतालीस का ऑप्शन नंबर बी, जहांगीर हो जाएगा दोस्तों, जहांगीर। अगला है कि स्वर्ण ट्रांस रिजर्व ट्रांस निर्दिष्ट करता है, तो ये दोस्तों निर्दिष्ट करता है, आप अच्छे से याद रखिएगा, आईएमएफ द्वारा इसके सदस्यों को प्रदत्त एवं साख प्रणाली को। ऑप्शन जो है हमारा 42 का सी सही आंसर होगा। 23 मई 2023 को त्रिपुरा पर्यटन विभाग ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ब्रांड एम्बेसडर पूछ रहा है तो ये आपको हो जाएगा सौरव गांगुली। ऑप्शन नंबर हमारा जो है 43 का ए सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आप अच्छे से याद रखिएगा। वही बात कर लेते हैं, जैसे देखेंगे सचिन तेंदुलकर जो है चुनाव आयोग के बने हैं, एक यूनिसेफ इंडिया के बने हैं, आयुष्मान खुराना बने हैं, ठीक है, और संजय दत्त जो है दोस्तों ये बने हैं अरुणाचल प्रदेश के। भारतीय रिजर्व बैंक के आधिकारिक चिन्ह डैश शामिल है, तो ये आपको हो जाएगा ताड़ का वृक्ष। ऑप्शन नंबर जो है चौवालीस का ए सही उत्तर होगा, ताड़ का वृक्ष। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 2023 में फॉरेस्ट एंड हेल्थ थीम के साथ कब मनाया गया है? तो ये जो मनाया गया है दोस्तों 21 मार्च हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। 7 अप्रैल की बात करते हैं तो विश्व स्वास्थ्य दिवस हो जाएगा। 5 दिसंबर को मनाते हैं विश्व मृदा दिवस, और 16 सितंबर को क्या मनाते हैं तो विश्व ओजोन दिवस के रूप में मनाते हैं। मई 2023 में भारत सरकार ने किस देश में सितवे सितवे बंदरगाह के संचालन का अधिकार प्राप्त किया है? तो क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर हो जाएगा Myanmar. Option number D right answer हो जाएगा। ठीक है, चाबहार बंदरगाह जो है ईरान में स्थित है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश को घोषणा करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसके पास होता है? तो ये भारत के राष्ट्रपति के पास होता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे क्या होगा? तो बी सही आंसर हो जाएगा। अब बताइए कि राज्यपाल जो है कौन से आर्टिकल से संबंधित जो है आपका अध्यादेश जारी करता है? दक्षिण अमेरिका महादेश के महादेश के देश वेनेजुएला की राजधानी कहाँ पर है? देखिए वेनेजुएला की राजधानी दोस्तों आपका कहाँ बताइएगा, तो इसका सही आंसर जो है 48 का हो जाएगा काराकस। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी होगा। लीमा की बात करते हैं तो ये पेरू का राजधानी लीमा है, और जो क्विटो दिया गया है ये इक्वाडोर का है। ठीक है, जॉर्ज टाउन की बात करते हैं तो ये गुयाना का जो है राजधानी जॉर्ज टाउन है। मार्च 2023 में भारतीय मूल के किस रोबोटिक इंजीनियरिंग को नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर कीजिएगा तो अमित क्षत्रिय हो जाएगा, option number A. Jammu Kashmir और लद्दाख दो केंद्र शासित प्रदेश जो आपके दो केंद्र शासित राज्य जो है कब बने थे? तो ये बने थे दोस्तों 31 अक्टूबर 2019। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही आंसर होगा। अगला है कि दो पदार्थ जल के संपर्क में आने पर तत्काल कोलाइडी विलयन बना लेता है, उसे कहते हैं क्या? तो दोस्तों उसे हम क्या कहते हैं? तो देखिए इसको हम कहते हैं जलरागी कोलाइड कहते हैं, ऑप्शन नंबर डी। स्वतंत्र गति के स्वतंत्र गति के लिए किसी वस्तु पर कोई बल लगाया गया, यदि बल का परिणाम तथा वस्तु का द्रव्यमान ज्ञात हो तो न्यूनतम के दूसरे नियम की दूसरे नियम की सहायता से हम। तो दोस्तों इसका सही आंसर जो है हमारा बावन का हो जाएगा, वस्तु का त्वरण जो है ज्ञात कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर जो है बावन का सी होगा। अगला है कि अबिन लिखा गया अबिंदुकता का दोष दूर करने के लिए निम्नलिखित में से किस लेंस का प्रयोग करना चाहिए? तो ये आपको हो जाएगा सिलेंडरी लेंस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है हमारा तिरपन का ए सही उत्तर होगा। एक दूसरे से डी दूरी पर स्थित एम और एम द्रव्यमान वाली दो वस्तुओं के बीच लगने वाला आकर्षण बल डैश के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो आंसर हमारा देखिए उसके बीच की दूरी वर्ग हो जाएगा डी टू, ऑप्शन नंबर यानी डी के स्क्वायर हो जाएगा, डी स्क्वायर हो जाएगा। पहले तापनीय पहले तापयनिक बल का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों इसका सही आंसर देखिए हमारा हो जाएगा थॉमस एडिसन ने किया था, ए सही आंसर हो जाएगा। दांतों के अध्ययन से संबंधित विज्ञान कौन सा है? तो इसका सही आंसर देखिए हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर छप्पन नंबर है ना, तो इसका सही आंसर देखिए हमारा हो जाएगा odontology, odontology option number A. अगला है कि फॉर्मेल्डिहाइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को गर्म करने पर हम पाते हैं क्या? दोस्तों हम पाते हैं एथिल फॉर्मेट पाते हैं, जो कि ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी सही आंसर हो जाएगा। अगला कि शरीर संरचना या फिर शरीर रचना विज्ञान का अध्ययन कहलाता है क्या? ये जो आपका विज्ञान अध्ययन है इसको हम कहते हैं एनाटॉमी कहते हैं, जो कि ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारा ए हो जाएगा। अब देखिए आगे हम देख लेते हैं जो कि एक हमारा होता है पोमोलॉजी, तो फलों के अध्ययन से संबंध आपका रखता है पोमोलॉजी, ठीक है। एक होता है दोस्तों एंथोलॉजी होता है, तो एंथोलॉजी आपको हो जाएगा पुष्पों का अध्ययन, तो ये भी आप अच्छे से याद रखिएगा। कौन सी बीमारी सबसे तीव्र गति से फैलती है? तो सबसे तीव्र गति से आपका प्लेग फैलता है, जो कि ऑप्शन हमारा बी होगा। अगला कि स्पाइरोगाइरा और प्लेनेरिया में डैश होता है। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा पुनर्जनन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा डी सही उत्तर होगा। नींद न आने के लिए प्रयुक्त डॉक्टरी शब्द क्या है? तो इसका सही उत्तर हमारा इकसठ का क्या होगा? तो इंसोमिनिया हो जाएगा, इंसोमिनिया। ऑप्शन नंबर हमारा जो है इकसठ का बी होगा। उच्च रक्तचाप वाली स्थिति को क्या कहते हैं? तो हाइपरटेंशन कहते हैं। अगला कि यक्ष्मा रोग पैदा करने वाला कारक क्या है? यक्ष्मा रोग, तो इसका उत्तर हो जाएगा माइकोबैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन जो है हमारा बासठ का क्या होगा? तो ए सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि आहार नाल के किस भाग में प्रोटीन्स का अमीनो अम्लों में निम्नीकरण होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा छोटी आंत, ऑप्शन नंबर सी होगा। रुधिर कैंसर का दूसरा नाम क्या है? तो इसका जो दूसरा नाम है दोस्तों चौंसठ नंबर का ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा ल्यूकीमिया जो है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ल्यूकीमिया, ठीक है। वही बात कर लेते हैं, जैसे सार्कोमा होता है हड्डी का कैंसर, एक होता है लिम्फोमा है ना, तो ये आपको हो जाएगा लिम्फोसाइट का कैंसर। एक होता है मिलेनोमा जो होता है त्वचा का कैंसर होता है। एक होता है माइलोमा, माइलोमा जो होता है प्लाज्मा सेल का कैंसर होता है।
अगला कि चॉकलेट स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकते हैं क्योंकि उनमें डैश की मात्रा अधिक होती है। देखिए उसमें दोस्तों क्या मात्रा अधिक देखने को मिलता है, तो निकेल, निकेल होता है सबसे अधिक, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि अतिचालक वे तत्व हैं, अतिचालक वे तत्व हैं। छाछठ नंबर का क्या आंसर होगा? देखिए इसका सही आंसर दोस्तों हमारा हो जाएगा छाछठ नंबर का ऑप्शन नंबर अगर हम जाएं तो क्या होगा, बी होगा दोस्तों, जिनका प्रतिरोध बहुत न्यूनतम या फिर न्यून तापमान पर लगभग शून्य हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी। एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति 50 हर्ट्ज है और इसकी तरंग दैर्ध्य 4 मीटर है, ध्वनि तरंग की चाल कितना होगा? जो आपका ध्वनि तरंग का चाल होगा दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा 20 यानी 200 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। दौड़ के दौरान धावक का गुरुत्व केंद्र होता है तो शरीर के मध्य होता है, ऑप्शन नंबर सी होगा। रासायनिक रूप से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है? देखिए मिल्क ऑफ मैग्नीशिया की बात करते हैं तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड हो जाएगा, ऑप्शन जो है हमारा डी सही आंसर होगा। अगला है कि मैग्नीलियम एक मिश्र धातु है किसका? मैग्नीलियम, तो ये आपका एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम का है दोस्तों। सत्तर का जो है सही आंसर हमारा ए होगा। आंख का वह कौन सा भाग जिसमें वर्ण होता है जो किसी व्यक्ति की आंखों का रंग निर्धारित करता है या फिर निश्चित करता है? देखिए 71 की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसका उत्तर हमारा हो जाएगा परितारिका यानी आइरिस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्म सूक्ष्मदर्शी के माध्यम से क्या देखा जाता है? उत्तर हो जाएगा दोस्तों जीवाणुओं तथा विषाणुओं यानी वायरस की संरचना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 72 का बी होगा। निम्नलिखित में से कौन से तत्व समूह के समान वर्ग से संबंधित हैं? देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। वह उपकरण कौन सा है जिसमें समुद्रों की गहराई को मापने के लिए ध्वनि तरंगों का प्रयोग किया जाता है? तो क्या होगा इसका? तो सोनार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा बी सही आंसर हो जाएगा सोनार का। अगला है किसके साथ कास्टिक सोडा को उबाल कर साबुन तैयार किया जाता है? कास्टिक सोडा, तो ये आपका हो जाएगा वसा।